भारत और शिरलंका के बीच तीसरे वंडे मैंच पे टीम इडिया के गेंद पास जस्प्रीद बुम्रा का जलवा देखने को मिला जस्प्रीद बुम्रा की आगुगलती गेंदों के सामने शिरलंकन बैट्समैन के पास कोई मौका नहीं दिखा और नतीजा ये वा की बुम्रा ने तो इत्ती हासी रिच दिया बुम्रा की ऐसी गेंदे आ रही थी कि शिरलंकन बैट्समैन के स्टंप को उड़ा रही थी और यही कारण है कि जस्प्रीद बुम्रा ने पाँच विकेट अपने नाम कर लिए जी हाँ दस ओवर में दो ओवर तो उन्होंने मैटीन ही निकाल दिया और सिर्फ 27 रन देकर पाँच शिरलंकन बैट्समैन को पवेलियन भेजने का काम किया यही कारण रहा कि शिरलंका सिर्फ 217 ही रन बना पाया नो विकेट के नुकसान पर आपको बता देगी सबसे पहले बुम्रा ने एंडिक वेला को आउट किया जो एक खतरना कवल्लेबास उनको LPW करने के बाद उन्होंने मैंडिस को चलता किया उसके बाद धिर्माने भी जो सबसे ज्यादा हाइस्ट स्कोरर रहे शिरलंका के उनको भी बुम्रा ने ही अपना शिकार बनाया और आखरी में तो बुम्रा की गेंदों का ऐसा हाल था कि सीधा स्टंप पर गेंद जा रही थी और बुम्रा ने पूरे पांच विकेट अपने नाम की शिरलंका की और से सिर्फ धिर्माने ने असी रोनों की सबसे बड़ी पारी खेली वह अगर टीम मिडिया के बाकी गेंद बाजू की बात की जाए तो हार्दिक पांडिया, अक्षर पडेल और केदार चादाओ को एक-एक विकेट मिला लेकिन आज जलवा रहा सिर्फ चस्प्रीन पुम्रा का इस खबर में फिलाल इतना ही लेकिन इस खबर को लाइक और शियर करना बिल्कुल मत भूलिये साथी हेड़वाइन्स इस्पोर्ट्स को पलपल की अपडेट के लिए बिल्कुल फ्री में अभी सब्सक्राइब कीजिए